नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। PM मोदी आज Jammu&Kashmir में उधमपुर रैली पर थे। इस दौरान उन्होंने यहां की आवाम के लिए कई ऐलान किए। उन्होंने यहां पूर्ण राज्य का दर्जा देने और जल्द विधानसभा चुनाव होने का भी वायदा किया। PM मोदी ने कहा कि पिछले 60 सालों से चली आ रही समस्याओं का समाधान उनकी सरकार ने किया है। इसके अलावा भी PM मोदी ने उधमपुर की रैली में कई ऐलान किए। PM ने रैली को संबोधित करते हुए कहा, वो वक्त दूर नहीं जब Jammu&Kashmir में भी विधानसभा चुनाव होंगे। Jammu&Kashmir को अपना राज्य का दर्जा वापस मिलेगा। आप अपने सपनों को अपने विधायकों और अपने मंत्रियों के साथ साझा कर सकेंगे। बता दें Jammu&Kashmir और बता दें Jammu&Kashmir और Jammu&Kashmir राज्य को अक्टूबर 2019 में एक केंद्र शासित प्रदेश में पुनर्गठित किया गया था। वहीं इसी साल जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम के तहत अनुच्छेद 370 को निरस्त किया गया था। PM ने अपनी रैली के दौरान ये भी कहा कि आम चुनाव सिर्फ एक संसद सदस्य को चुनने के लिए नहीं है, बल्कि देश में एक मजबूत सरकार बनाने के लिए भी है। PM मोदी ने रैली में लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि 10 सालों में आतंकवादियों और भ्रष्टाचारियों पर नकेल कसी गई। अब अगले 5 सालों में इस क्षेत्र को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाना है। जम्मू हो या कश्मीर, अब पर्यटक और श्रद्धालु रिकॉर्ड नंबर में यहां आने लगे हैं। यहां आधुनिक सुरंगें, आधुनिक चौड़ी सड़कें और अद्भुत रेल यात्राएं हैं। PM ने आगे कहा, अब यहां स्कूल जलाए नहीं जाते, बल्कि स्कूलों को सजाया जाता है। पिछले 60 सालों से चली आ रही समस्याओं का समाधान हुआ है। अगले 5 साल तक मुफ्त राशन की गारंटी है। सड़क, बिजली, पानी, यात्रा और प्रवासन सभी उपलब्ध कराए जाएंगे। बता दें कि bjp ने उधमपुर से केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह को मैदान में उतारा है, जो 2014 से इस निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। बता दें कि सिंह ने 2014 में उधमपुर से Jammu&Kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नबी आजाद को हराया था। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।